Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। दिया है कि a cycle merchant allows twenty percent discount on the marked price of the cycles and still makes a profit of twenty percent. तो दिया है कि एक साइकिल मर्चेंट है, वो ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है किस पे, मार्क्ड प्राइस पर, और फिर भी ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट देने के बाद भी still makes a profit of twenty percent, फिर भी उसे ट्वेंटी परसेंट क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। अब कह रहा है कि if he gains, यदि उसको फायदा होता है, उसको यदि लाभ होता है रुपीज थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज का over the sale of one cycle, एक साइकिल बेचने पर, find the marked price of the cycle, तो साइकिल का मार्क्ड प्राइस बताइए। तो पहले हम बना लेते हैं इसका फ्लो चार्ट। तो ये हो गया CP of the cycle, CP of one cycle, और ये हो गया marked price of one cycle and SP हो गया selling price of one cycle. अब ध्यान दीजिएगा, जो मर्चेंट है वो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट दे रहा है किस पर, ये दे रहा है मार्क्ड प्राइस पर। तो मार्क्ड प्राइस में से घटाएगा कुछ, कितना है ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट मार्क्ड प्राइस में से यदि माइनस करेंगे, घटाएंगे, तब मिलेगा एसपी, ठीक है। और ये ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट देने के बाद ट्वेंटी परसेंट का इसको Profit भी हो रहा है। तो ये बताइए, Profit जब निकालते हैं, Profit या Loss जब भी होगा वो हमेशा सीपी और एसपी में होता है, याद रखिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि सीपी और एसपी के बीच में Profit परसेंट का यूज करना है, ठीक है, ये याद रखिए। Profit परसेंट यहाँ पे यूज करेंगे तो सीपी और एसपी के बीच में करेंगे। और यहाँ पर यह भी दे दिया है कि Profit हो कितना रहा है, मतलब Profit equal to gain होता है। ये गेन की वैल्यू दे दिया है, if he gains rupees three hundred sixty, तो गेन की वैल्यू दे दिया है थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज, परसेंटेज भी दे दिया है और गेन का एक्चुअल अमाउंट भी दे दिया है। एक साइकिल बेचने पर इतना फायदा हो रहा है। तो कह रहा है कि find the marked price of the cycle, तो बताना है कि ये एमपी कितना होगा। तो पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम गेन परसेंट का यूज करके हम निकालेंगे सीपी। चलिए हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए, जहां पर मैक्सिमम चीजें पता हो ना वहीं से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए Profit परसेंट पता है और Profit भी दिया हुआ है। तो पहले आप यहाँ पर Profit परसेंट का यूज कर लो। सिंस हम जानते हैं कि Profit परसेंट बराबर क्या होता है, होता है profit upon CP multiplied by hundred, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा Profit कितना है, थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़, यहाँ रख लेते हैं थ्री हंड्रेड सिक्सटी अपान सीपी कितना है, सीपी आपको नहीं पता, सीपी आपको निकालना है इंटू हंड्रेड। और यहाँ पे Profit परसेंट कितना दिया हुआ है, Profit परसेंट दिया हुआ है यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो ये परसेंटेज लिखने की जरूरत नहीं है, केवल ट्वेंटी लिख दीजिए। ट्वेंटी बता रहा है, Profit परसेंट कितना है, ट्वेंटी है। अब यहाँ सॉल्व करते हैं, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सीपी को इधर भेज देंगे तो आपको मिल जाएगा twenty into C P equal to, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा three six zero double zero बढ़ा देंगे। यहाँ पर हमें निकालना है सीपी, तो यहाँ से सीपी हो जाएगा ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे, यहाँ मिल जाएगा three six one two three upon two zero. ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया और टू वन जा टू और यहाँ से कटाएगा तो क्या मिलेगा, टू वन जा और टू एट सिक्सटीन और ये मिल जाएगा दो जीरो से, तो एटीन हंड्रेड रुपीज आ गया आपका सीपी। क्लियर। तो जब सीपी आ गया आपका यहाँ पर एटीन हंड्रेड, तो अब निकाल सकते हैं आप एसपी, क्योंकि हम जानते हैं Profit is equal to क्या होता है। तो सिंस हम जानते हैं Profit is equal to होता है एसपी माइनस सीपी, तो it implies यहां से निकल जाएगा आपका एसपी, एसपी बराबर हो जाएगा, देखिए सीपी को हम भेजना पड़ेगा लेफ्ट हैंड साइड में, जब भेजेंगे तो मिलेगा हमें सीपी पॉजिटिव हो जाएगा plus profit percent plus profit, ठीक है, यहाँ Profit है तो ये वैल्यू हो जाएगी। सीपी आपका निकल चुका है एटीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड में हमें क्या करना पड़ेगा, ऐड करना होगा Profit को, Profit आपका है थ्री हंड्रेड सिक्सटी, तो ये कितना हो जाएगा, देखिए जीरो और जीरो, जीरो आ गया और जीरो और सिक्स ऐड करेंगे सिक्स होगा, eight and three eleven, eleven का one, one carry over and one two, two thousand one hundred sixty rupees. ये निकल गया हमारा एसपी। लेकिन हमें एसपी भी नहीं निकालना है, हमें निकालना है क्या, एमपी निकालना है। तो अब यहाँ पर एमपी निकलेगा यदि एसपी निकल गया तो। तो एसपी निकल गया इतना और यहाँ पे डिस्काउंट परसेंट दिया हुआ है ट्वेंटी परसेंट। तो सिंस यहाँ हमें पता है कि डिस्काउंट परसेंट दिया हुआ है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो एसपी पता है और डिस्काउंट परसेंट पता है तो हम एमपी निकाल सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि इन तीनों में क्या रिलेशन होता है, किसमें किसमें, एमपी में, एसपी में और डिस्काउंट परसेंट में। तो हम यहाँ पर एमपी निकाल लेंगे, तो यहाँ से हो जाएगा so we know that MP, MP equal to होता है एसपी में जब मल्टीप्लाई करते हैं hundred upon hundred minus discount percent से, ठीक है, तो यहाँ पर वैल्यू रख देंगे। एसपी क्या है, एसपी आपका यहाँ पर निकला है two thousand one hundred sixty multiplied by hundred upon, यहाँ पे हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट करेंगे तो ये मिलेगा आपको ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे, और ये हो जाएगा two thousand one hundred sixty multiplied by यहाँ हो जाएगा हंड्रेड अपान ये हो जाएगा एट्टी, ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, एट वन जा एट और ये एट से कटेगा तो एट टू जा सिक्सटीन एंड फाइव बचा फिफ्टी सिक्स हो गया, तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स और ये मिल जाएगा मल्टीप्लाई करने पे मिल जाएगा two seven double zero rupees. तो ये जो मिला है ना यही आपका है MP and this is your answer. MP पूछा ही था, find the marked price of the cycle, तो marked price of the cycle is equal to twenty seven hundred. तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये ऐसी वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के जरिए तभी मिल पाएगा जब आप सब्सक्राइब किए रहेंगे। और यदि आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए दोस्तों, और बता दीजिए और लोगों को भी। Okay and thank you so much, bye.